हलो फ्रेंद्स वेलकम टी यू आल अन आवर यूट्यूब चैनल हेल्थी रियल वेल्थ है तो दोस्तो सर्दियों के मौसम में आप सर्वीनी अम्रूत तो खाए होंगे और अम्रूत हमारे स्वास्त के लिए सेहत के लिहास से एक बहुत ही उम्दा फल होता है लेकिन क्या कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं होते हैं लकिन यदि आप बहुत सारी क्टेDas समस्या चाहिए और हैं किंशन समस्या घूनी से समस्या यह स्किन घृलेट 54 उसल थीए इस कीजी सकते हैं तो आज हम अम्रूत खाने के बाद ऑर अमरूत के साथ किन चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए तो सबसे पहले बात करते हैं अमरूत के अंदर बहुत सारे पोशक तत्त होते हैं इसमें उजा, प्रोटीन, फाइबर, वाइटमिन वाइटमिन सी, वाइटमिन ई, वाइटमिन के, वाइटमिन बीजिक्स, काल्शियम, आयरन, मिगनीशियम, फोस्फफोरस, पोटाशियम, सोडियम, जिंग, कॉपर, महसूद होता है तो आप कह सकते हैं एक अमरूत का फल आपकी स्टेहद के लिए बहुत ही फाइदे बंद होत यहां तक ही कहते हैं कि निम्मू से भी जादा इसमें वाइटमेंस ही होता है तो आप पूरे ठंड के समय कम से कम एक अम्रूज जरूर खाएं। लेकिन कितनी बार हम ठंड में बहुत सारी चीजों को जब मिलाके इसके साथ खाते हैं तो बहुत सारी बिमारियों का कारग भी बन जाता है। तो देखे सबसे जो पहली चीज है वो यह है कि अम्रूज के सेवन के तुरंत बात किसी भी व्यक्ति को कभी भी पानी या पेपदार्तों का सेवन नहीं करना चाहिए। यह बिल्कुल विरदाहार होता है आपका जो आपने अम्रूज लिया है। उसका एक तो वाइटमिन सी और जितने भी आपने वाइटमिन उसके अंदर होता है वो आपकी बाड़ी अब्सोर्व नहीं कर पाएगी। दूसरा आपकी बोड़ी इतने हाई फाइबर के तुरंट पाते दे आप इतना पानी पी लेते हैं या कोई भी पेपदार्त पी लेते हैं खासकर चाय या पानी ले लेते हैं तो यह आपकी शरीर को नुकसान देगी और दस्त जैसी समस्या दे सकते हैं या उल्टी पाने के तुरंट पात पानी या पेपदार्तों का सेवन नहीं करें यदि आपको अमरूत काने के बाद पानी या पेपदार पीना है तो कम से कम एक घंते का गयाप ज़रूर रखें इसकी वज़े से कितनी बार सर्दी जुखाम की समस्या बढ़ जाती नजले की समस्या हो लातती कफ की समस्या भी अभी बाद बढ़ जाती है दूसरी चीज को सेवन के बादक और लेना चाहिए वह है दूद की तासिर होती है अमरूत की थंडि होती है यदि आपने अमरूद या अमरूद से बनी कोई चीज खाई है तो उसके तुरंत बाद या साथ में या बहुत जल्दी जैसे कि हम कह सकते हैं कि आदा या एक गंटे के अंदर ही यदि आप अमरूद के बाद दूद ले लेते हैं तो यह बहुत जादा नुकसान दे हो सकता है यह इसकिन सम्मंदि समस्या पैदा कर सकता है पेट में दर्द, जलन, सूजन जैसी समस्या कर सकता है पाचन सम्मंदि दिक्कत बहुत जादा दे सकता है तो जब भी आप अमरूद और दूद का सेवन करना चाहते हैं एक तो इनको अलग-लग सेवन करें और दूसरा कम से कम दो घंटे का गया ज़रूर दे। यही बात अम्रूत और दूद के अलावा यदे आप देखें तो दही के साथ भी है। डही और अम्रूद का सेवन कभी एक साथ ना करें, इसके अलावा पनीर अम्रूद, चीज अम्रूद, घी अम्रूद, बटर अम्रूद और चाच और अम्रूद, इन चीजों का सेवन कभी भी साथ में नहीं करें, वरें ये पाचन संबंदित समस्या को पैदा कर देगा, और में खुजली स्किन रैसेस इसके अलावा नजला जो काम सर्दी और कफ को बढ़ाने में मददकार हो जाएगा तो यदि आप इन बेमारियों से फस्ना नहीं चाहते और अपने आपको बचाना चाहते हैं सुस्त रहना चाहते तो इन दूद और दूद से बनी चीजों से और ख समस्याएं हैं वो लोग अमरूत का सेवन करने से पहले एक बार अपनी डाइटीशन से जरूर संपर करें क्योंकि इसके बीज होते हैं वो कितनी जो पेशेंट्स होते हैं उनके लिए थोड़े दिक्कत पैदा कर सकते हैं तो अपने एक्सपर्ट की राय लेकर ही आप यदि वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें तो फिर मिलते हैं तब करें